जैहिन दोस्तों कैसे हैं आप सभी सभी प्यारे भक्तों को जै सिरी जगननाथ दोस्तों इस टाइम मैं आया हूँ जगत के पालन करता प्रभू जगननाथ जी के दर्सन करने के लिए स्वामी जगननाथ जी का विश्व प्रख्यात मंदिन उडिशा राजी के पुरी में इस् तो आप एकदम सही वीडियो देख रहे हैं, इस वीडियो से आपको बहुत हेल्प मिलेगी, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि जगननात्पुरी कैसे पहुंचेंगे, यहाँ पर पहुंचने के बाद में होटल या धरमसाला कहां पर लेना चाहिए, यहाँ पर खाने पी आप इस पावन यात्रा को पूरा कर लेंगे, तो एक बार इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, जिससे आपको यात्रा की A to Z full information मिल सके, तो आज मेरे साथ करिए प्रभु जगननात जी की पावन यात्रा, दोस्तो कमेंट बॉक्स में जैसरी जगननात चरूर लिखें, तो एकदम सुरू से सुरू करते हैं और जानते हैं कि आप जगननात पूरी कैसे पहुँचेंगे, यहां तक आने का सबसे अच्छा तरीका रहता है ट्रेन का, ट्रेन के माध्यम से आप पूरी रेलवे स्टेशन तक बहुत ही आराम से पहुँच सकते हैं, यहां की connectivity बहुत ज़्यादा अच्छी है, हर पूरी रेलवे स्टेशन से आपको डारेक्ट प्रेन यहां तक के लिए मिल जाती है, पूरी रेलवे स्टेशन से जगननात मंदिर की दूरी मातर दो किलो मीटर रह जाती है, रेलवे स्टेशन के बाहर से आपको आटो, टैक्सी, मैजिक मिल जा आटो वाले आप से चार से पांच परसन के लिए 120 रुपए का चार्ज करते हैं तो आप 100 से 120 रुपए दे कर मंदिर के पास तक पहुंच सकते हैं वहीं अगर आप फ्लाइट से आना चाहते हैं तो पुरी का नीरेष्ट एयरपोर्ट भूमनेस्वर में है जो लगभग 60 किलोम मीटर की दूरी पर इस्तित है भूमनेसर पहुंचने के बाद में आप वहां से बस या टैक्सी के माध्यम से पुरी तक आ सकते हैं बस में आप से एक बात आप ध्यान देंगे और देखेंगे कि आप मंदिर को किसी भी दिसा से देखते हैं तो मंदिर के सिखर पर लगा चकर हमेशा आपकी तरफी दिखाई देता है यह यहां की बहुत ही बिसेज बात रहती है तो चलिए अब हम लोग पहुंच चुके हैं जगननात पु सबसे पहले बात करते हैं धरमसाला की मंदिर से 100 मेटर पहले यहां का बहुत ही फेमस दूध वाला धरमसाला इस्तित है जहां पर मात्र आपान सु रुपए में नौन एसी रूम ले सकते हैं बात होटल की करें तो आपको मंदिर के पास में बहुत से बजट होटल से लेकर VIP होटल तक मिल जाते हैं आप होटल धरम जोती, सिरी विश्नुदर्सन, होटल अगरवाल और भी बहुत से होटल हैं जहां पर आपको नौन एसी रूम 600 से 700 में मिल जाते हैं वहीं एसी रूम आपको 1000 से 1500 में बहुत ही आराम से मिल जाएंगे वहीं आप अगर चाहें तो निवास में भी रूम ले सकते हैं वहीं दोस्तों अगर आप रधियात्राव के टाइम पर आने की प्लानिंग बना रहे हैं तो आपको जहां कहीं पर भी होटल में रूम मिल जाते हैं आप तुरंत ले लीजिए क्योंकि इस टाइम पर यहां पर लाखो करोडों लोग दरसन करने के लिए आते हैं तो आप रेल्वे स्टेशन के पास में गोल्डन बीच रोड पर या कहीं पर भी आपको एक अच्छा सा होटल मिल जाता है तो आप तुरंत उसको ले लीजिए क्योंकि इस टाइम पर यहां पर होटल धूनने में बहुत प्राबलम होती है लेकिन भग बेल्ट पर्स बैग एलाव नहीं है आप इन सभी चीजों को अपने रूम पर ही छोड़ सकते हैं या आप चाहें तो मंदिर ट्रस्ट की तरफ से बने काउंटर में भी फ्री में जमा कर सकते हैं वहीं मंदिर के सामने भी बहुत सी सौफ्स बनी हुई है जहां पर मुवाइ के लिए 10 रुपए छोटे बैक के लिए 20 रुपए और बड़े बैक के लिए 50 रुपए का चार्ज करते हैं आप इन सौफ्स में भी अपना सामन जमा कर सकते हैं तो चलिए भगवान जगननाच जी का नाम लेकर लगेंगे लाइन में और चलेंगे मंदिर में दरसन करने के के लिए दोस्तों यहां मैं जून जुलाई में बहुत ही ज़्यादा गर्मी होती है तो इससे बचाव के लिए यहां पर पानी का इस्प्रेक किया जाता है जिससे भक्तों को ज़्यादा परिसानी ना हो लाइन में लगकर आगे बढ़ते रहेंगे और मंदिर के में दौर स से प्रवेस होकर हम लोग मंदिर के अंदर पहुंचेंगे राइट साइड में ही आपको प्रसाथ काउंटर मिल जाएगा जहां पर आप 200 रुपए और 500 रुपए में प्रसाथ ले सकते हैं और अब हम लोग फिर से लाइन में लगेंगे और प्रवेस करेंगे मुख्य मंदि रह जाएंगे प्रुभु जगननाथ जी के दर्सन करके आप खुद को धन्र कर सकते हैं आप बहुत ही सौभागे साली हैं जो आप यहां पर दर्सन प्राप्त कर सके हैं जगत के पालनहार भगवान जगननाथ आपकी सभी मनोकामनाव को जरूर पूरा करें मंदिर च्छपण भोग बनता है आप इस रसओए में जितना भी भोजन बनता है उसका भोग भगोन को लगता है फिर मंदिर परीशर में ही आनंद बजार है फिर वहां से आप इस प्रसात को ग्रहन कर सकते हैं शाथे सात्फ अपने प्सेंजनों के-लिए भी यहां से प्रसाथ ल रही है रत को कितनी खुबसूरती से बनाया जा रहा है दोस्तो रत यात्रा के समय आपको यहाँ पर बहुत ही ज़दा भीड़बार मिलेगी तो चलिए दरसन करने के बाद में अब हम लोग अपने रूम पर आकर कुछ देर आराम करेंगे और अब हम लोग जानते हैं कि आप यहाँ पर कहां कहां घूम सकते हैं दोस्तो साम को आप 4-5 बजे यहाँ के फेमस गोल्डन बीच पर मस्ती करने जा सकते हैं मंदिर के सामने से ही रास्ता गया हुआ है टिकसे बाले गोल्डन बीच तक के लिए आप से 30-40 रुपे का किराया लेते हैं बहुत ही प्यारा यहाँ पर खाने पीने के लिए भी आपको बहुत से स्टॉल मिल जाएंगे तो आप खाते पीते हुए समून की लहरों के साथ में सकून के पलब पिता सकते हैं आप यहाँ पर उट और घोड़े की सबारी का भी मजा ले सकते हैं बच्चों के लिए यह पल बहुत पाल मंदिर, धौल गिरी मंदिर, लिंग राज मंदिर, नंदन कानन जू, उदयागिरी, खंड़ागिरी की गूफाओं में घूम सकते हैं साथी साथ यहाँ के फेमस कौनार्ट सूर्य मंदिर में भी दर्सन करने जा सकते हैं कौनार्ट सूर्य मंदिर के पास में बागा भी से कर सकते हैं जिसमें आपसे 2500 से 400 रुपए बस का किराया लिया जाता है सुबाद 6 बजे बस जाती है पूरे दिन घुमाने के बाद में साम को 6-7 बजे आपको यहीं पे डॉप कर देती है तो अगर आप सस्ते में घूमना चाते हैं तो आप बस के माध्यम से आराम से इन सभी जगाओं को कबर कर सकते हैं वहीं आप अगर प्राइवेट कार से जाना चाहते हैं तो AC कार के लिए आपसे 3000 रुपए लिए जाते हैं वहीं नौन AC कार में आपसे 2600 रुपए का चार्ज करते हैं तो मैं आपको एडवाइस करूँगा अगर आप 3-4 लोग हैं तो आप एक प्राइवेट कार कर लीजिए, आराम से 3000 रूपे दे कर बहुत ही अच्छे से इन सभी प्लेसे को कवर कर सकते हैं, तो चलिए चलते हैं अपने पहले प्रमुक मंदिर साक्षी गुपाल मंदिर में दरसन करने के लिए, जो पूरी से लगभग 20 किलो मीटर की दूरी पर इस्ता यहां पर दरसन करने के बाद में अब हम लोग चलेंगे अपने अगले प्लेस पर, जो है धौल गिरी, जो यहां से लगभग 35 किलो मेटर की दूरी पर इस्तित है, यहां की खुपसूर्ती आप देख सकते हैं, आप यहां पर भगवान बुद्ध के दरसन कर सकते हैं, इसके अब हम लोग चलेंगे अपने नेक्श प्लेस, जो है लिंगराज टेंपल, लिंगराज मंदिर भी विश्विक्यात मंदिर है, जो यहां से लगभग 10 किलो मीटर की दूरी पर भुमनेस्वर में इस्तापित है, दोस्तो मैक्सिमम टूरिस्ट इस मंदिर में दरसन करने दरसन करने आईए, आप यहां पर महादेव जी के दरसन करके अपनी सभी मनों कामनाओं को पूरा कर सकते हैं, लिंगराज मंदिर में दरसन करने के बाद में, अब हम लोग अपने अगले प्लेस पर चलेंगे, जो है उद्यागिरी और खंडागिरी की गुफाएं, यहां प लगबग एक से देड़ घंटा यहां पर घूमने के बाद में, अब हम लोग चलेंगे अपने अगले प्लेस पर, हमारा अगला प्लेस है नंदन कानन जू, जो यहां से लगबग 20 किलो मीटर की दूरी पर इस्तिध है, तो चलिए अब हम लोग पहुँच चुके हैं, नंद बंदर, हाथी और बहुत से तरह के टाइगर्स को भी देख सकते हैं, आप यहां पर एसेन टाइगर देख सकते हैं, रोयल बंगार टाइगर देख सकते हैं, वाइट टाइगर को भी देख सकते हैं, सेरों की भी बहुत सी प्रजात आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर म घंटे घूमने के बाद में अब हम लोग चलेंगे अपने सबसे फेमस प्लेस कुनार्क सन टेंपल में दर्सन करने के लिए जो नंदन का नंजू से लगपक 65 किलोमेटर की दूरी पर समुन के किनारे इस्तित है। पहले चंदरबागा बीच में घूमस्ती कर सकते हैं उसके बाद में मंदिर में दर्सन करने आ सकते हैं या आप मंदिर में दर्सन और घूमने के बाद में फिर चंदरबागा बीच पर मस्ती करने जा सकते हैं। तो अगले दिन चिलका जिल में भी इंजॉय करने जा सकते हैं तो चलिए जानते हैं यहाँ पर आने का बेश्ट टाइम क्या रहता है आप यहाँ पर जून जुलाई में होने वाली रथ यात्रा में सामिल हो सकते हैं या आप सितंबर, अक्टूबर और सर्दियों में यहाँ पर घूमने आ सकते हैं सर्दियों में यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा भीड़ बार रहती है क्योंकि मे और जून में यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा गर्मी होती है तो maximum लोग यहाँ पर सर्दी में दर्सन करने के लिए आते हैं तो चलिए अब जानते हैं यहाँ पर खानी पीने की आपको क्या क्या फैसिलिटीज मिलती है दोस्तों यहाँ पर आपको pure wedge खाना मिलता है बहुत से यहाँ पर ढाबे भी आपको मिल जाएंगे या आप चाहें तो यहाँ पर street food भी enjoy कर सकते हैं वहीं आपको यहाँ पर बहुती अच्छे अच्छे restaurant भी मिल जाएंगे आप यहाँ पर अगरवाल restaurant में भोजन कर सकते हैं यहाँ पर बहुती स्वाधिश्ट आपको भोजन मिलता है तो आपको यहाँ पर खानी पीने में कोई भी problem नहीं होगी तो चलिए अब बात करते हैं सबसे जरूरी question budget की कितने budget में आप इस पावन यात्रा को पूरा कर लेंगे दोस्तों मैं मान के चलता हूँ कि आप कम से कम दो या तीन लोग तो यहाँ पर दर्शन करने आएंगे ही आएंगे और आप अपना plan टू डेज और वन नाइट का बनाते हैं या थ्री डेज टू नाइट का भी बना सकते हैं और आप उडिसा के main places पे घूमने भी जाते हैं तो आप मान के चलिए कि 5000 से 6000 पर परसंड के बजट में बहुती अच्छे तरीके से इस यात्रा को पूरा कर लेंगे तो दोस्तो यहाँ पर मैंने भगवान जगननाच जी की यात्रा की पूरी जानकारी को बहुती अच्छे और सही तरीके से देने की पूरी कोसिस की है मैंने सभी questions को cover करने की पूरी कोसिस की है अगर फिर भी आपके कोई questions रह जाते हैं तो आप हमें comment के माध्यम से पूस सकते हैं बहुती जल्दी आपके comment का reply दिया जायेगा दोस्तों आपके वीडियो से related कोई भी सुझाब हो तो आप हमें comment box में जरूर बताईएगा अगले वीडियो में उनकों जरूर सामिल किया जाएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा और आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं comment box में जरूर लिखिएगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने एक लाइक से हमें motivate जरूर करें आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा motivation मिलता है तो please like और share जरूर करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe जरूर करें साथी साथ बेल आइकन प्रेस करने के बाद में all notification को जरूर किलिक करें तो चलिए दोस्तों अब मिलते हैं किसी ऐसे है informative वीडियो में तब तक आप अपना और अपने परिवार का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें आपकी यातरा सफल सुगम और मंगल मैं हो जैन जै भारत जै सिरी जगन्नाद